SSC GD एग्जाम में बस कुछ दिन शेष, एग्जाम की टेंशन के साथ साथ revision करने की भी टेंशन। आखिरी दिनों में आखिरकार revision को कैसे किया जाए, ये क्वेश्चन हर एक एस्पिरेंट्स के मन में कौंध रहा है। तो आज के इस सेशन में मैं इसी का सॉल्यूशन लेकर आप सभी के सामने आया हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे और जानेंगे कि आखिरी दिनों में revision करने की जो बेस्ट निंजा टेक्निक है वो क्या है। वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि अगर हमें revision करना है तो जिस तरीके से आपने क्लासेस के लिए शेड्यूल बनाया था, जिस तरीके से आपने सेल्फ स्टडी के लिए शेड्यूल बनाया था, ठीक उसी तरीके से आपको एक स्ट्रिक्ट टाइम टेबल यानी कि समय सारणी जो है वो बनानी होगी किसके, revision के लिए भी। तो वो समय सारणी जो है वो क्या होगी, किन किन पॉइंट को ध्यान रखना पड़ेगा, उसकी हम लोग बात करते हैं। सबसे पहला आपका काम होगा कि revision का अलग से एक टाइम टेबल बनाए। अगर आपकी क्लासेस चल रही है बहुत बढ़िया, खत्म हो गई है, चिल करो, लेकिन revision करने का एक अलग से टाइम टेबल आपको बनाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, किसी भी कीमत पर इसे फॉलो करना है। आप सभी लोग जानते हो कि हम बहुत सारे सपने सजोते हैं, बहुत सारी चीजों को बनाते हैं, बहुत सारी दीवारें पेंट करते हैं कि ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, कोट्स लगा लेते हैं, नए नए मोटिवेशंस की लाइन लगा लेते हैं, लेकिन उसको फॉलो करना सबसे जरूरी है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप टाइम टेबल बनाएंगे वो आपके अनुसार होगा, आपकी उपलब्धता के यानी कि अवेलेबिलिटी के अनुसार होगा, तो आपको उसको स्ट्रिक्टली एनी how follow करना है किसी भी कीमत पर। अगला, revision हमेशा आपको एकांत जगह पर करना है जहां किसी भी प्रकार का कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। अगर आपके पास डिस्टर्बेंस होगा तो आप revision करने पर कंसंट्रेशन नहीं रख पाओगे। इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि एकांत जगह में बैठकर जहां पे कोई भी ना तो आपका परिवार ना ही आपका दोस्त या कोई भी आपको डिस्टर्ब करने वाला ना हो, ऐसी जगह पर बैठकर आपको स्टडी भी करनी है और revision भी ऐसी ही जगह पर बैठकर आपको करना है। अगर हम लोग बात करें अगले पॉइंट की, तो revision करने के लिए आपको ये जो थ्री आर का प्रिंसिपल है इसको आपको जरूर फॉलो करना है। अगर आप इस थ्री आर प्रिंसिपल को फॉलो करेंगे तो आपका revision जो है वो और बेहतर हो जाएगा। तो जानते हैं कि ये थ्री आर जो प्रिंसिपल है ये होता क्या है। सबसे जरूरी चीज है रीड करना। जब आप किसी भी चीज को पढ़ते हैं तो उसको आप कितना केयरफुली रीड कर रहे हैं ये बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि आपको एक्सरसाइज अपने पेन के साथ नहीं अपने माइंड के साथ करनी होती है। इसलिए कोशिश करें कि जो भी चीजें आपको बताई गई हैं उनको ज्यादा से ज्यादा आपको क्या करना है, पढ़ना है। और कैसे पढ़ना है, अपने ब्रेन की सहायता से पढ़ना है। पहले आप नोट्स से पढ़ेंगे और फिर उसी चीज को हम ब्रेन की सहायता से पढ़ेंगे। अब आप ध्यान देखना, जब आप रीड करोगे मतलब जब आप नोटबुक से पढ़ोगे, फिर उसको रिकॉल, जो अगला प्रोसेस है वो रिकॉल है। रिकॉल का मतलब उसको आप ब्रेन में पढ़ोगे, ठीक है। पढ़ लिया, रिकॉल कर लिया। जब आप रिकॉल करोगे तो आपको यह पता लग जाएगा कि कहां कहां चीजें आपसे छूट गई हैं या कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको याद नहीं आ रही हैं। तो फिर अगला आपका काम क्या होगा, अगला काम होगा आपको रिप्रोड्यूस्ड करना। रिप्रोड्यूस का मतलब जहां जहां कमी रह गई है उसको सुधार करना है।
पढ़ लिया, रिकॉल कर लिया, फिर जहां जहां आप फंसे थे वहां पे फिर से देख लिया, एक बार फिर से पढ़ लिया, फिर से रिकॉल कर लिया, तो ये थ्री आर की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। और इस तरीके से जब आप चीजों को रिवाइज करते हो तो चीजें आपको लंबे समय तक अपने माइंड में रिटेन रहती हैं। अगले पॉइंट की हम लोग बात करते हैं। ध्यान रखिएगा, जब भी आप revision करें तो कुछ अप्रोच हैं उनको आपको जरूर फॉलो करना है। अगर आप इस अप्रोच को फॉलो करोगे तो आपका revision जो है वो और भी बेहतर हो जाएगा। पहला है always revise with class notes. जो भी आपने क्लास नोट्स पढ़े हैं उसी के साथ आपको revision करना है। अगर आपके पास मल्टीपल जगह के क्लास नोट्स हैं तो कोशिश करिए कि मल्टीपल जगह से नहीं पढ़ना है, क्योंकि ज्यादा जब आप स्टडी करते हो तो ज्यादा कंफ्यूजन होते हैं। इसलिए जो भी है आपके पास कम से कम होना चाहिए और बेस्ट होना चाहिए। क्लास नोट से हमेशा revision करना है, ये ध्यान रखेगा। अगर वीडियो के थ्रू revision करेंगे तो समय ज्यादा लगेगा, अगर क्लास नोट्स के थ्रू revision करेंगे तो आपके लिए चीजें क्या रहेंगी, आसान रहेंगी, समय भी आपका क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। अब बात आती है कि जब आप revision करेंगे तो मैथमेटिक्स की अगर मैं बात करूं, मान लीजिए आपने एक क्वेश्चन पढ़ा, उस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद, उस क्वेश्चन को सीखने के बाद आपको अपने माइंड से यह पूछना है कि गुरुजी ने ऐसा क्यों किया था। और रीजनिंग में अगर आप ऐसा कर रहे हो तो जरूर सोचो हाउ, कैसे हुआ, क्यों ऐसा किया, क्वेश्चन पूछो कैसे हुआ, और अगला क्वेश्चन है क्यों हुआ। मतलब जो भी चीजें गुरुजी ने करी है वो क्यों करी, क्योंकि आपके माइंड में ना उस क्वेश्चन के लिए कुछ ना कुछ आ रहा होगा। तो जो आपके माइंड में आ रहा है और जो गुरुजी ने किया है वो क्यों किया, इसको आपको अपने माइंड में जरूर रन कराना है कि कैसे किया और क्यों किया। मतलब जब आपने क्लास नोट पढ़ लिए, दो क्वेश्चन आपने पूछ लिए अपने माइंड से, तो आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, क्योंकि जब आपने आपसे क्वेश्चन पूछते हो ना तो आपको उत्तर भी मिलता है, और जो उत्तर मिलेगा वो आपके सारे संदेह को, सारे डाउट को क्या कर देगा, दूर कर देगा। इसके बाद आपका क्या होगा, ये जो आपने जद्दोजहद की है ना अपने दिमाग में, अपने माइंड से जो आपने क्वेश्चन पूछे कि क्यों हुआ और कैसे हुआ, है ना, तो इसी चीज का आंसर आपको हाईलाइट करना है, यानी कि नोट बना के लिख लेना है, क्योंकि जो समस्याएं आपके पास आई होंगी, जो क्वेश्चन आपके पास बने होंगे, उन पॉइंट्स को हाईलाइट करना है। अगर उत्तर मिल गया तो बहुत अच्छा, अगर उनका उत्तर नहीं मिला है तो जो भी आपके टीचर्स हैं, जो भी आपके मेंटर्स हैं, जो भी आपसे बड़े हैं, जो आपको गाइड कर रहे हैं, उनसे उन सारी चीजों को जरूर पूछना है, जिससे वो आपको उस पॉइंट पे हेल्प कर पाए। और वो पॉइंट जब आपका क्लियर हो जाएगा, हाईलाइट भी हो जाएगा, तो आपको हमेशा ध्यान रहेगा कि अब इस गलती को हमें दोबारा नहीं करना है। तो ये वो कुछ टूल्स हैं, ये कुछ वो अप्रोच हैं, ये कुछ वो नियम हैं, यानी प्रिंसिपल्स हैं, जिनको फॉलो करके आप अपना revision जो है वो बहुत क्या कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो के साथ अगली इंफॉर्मेशन में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत के साथ पढ़ते रहिए। जय हिंद, लव you all.